पीपेस महिला विश्वी विद्यले में स्टाफ के साथ अन्य सभी कर्मियों को पूरा करा करके केंद्रे विश्वे विद्यले बनाएं विश्वे मान चित्र पर वीवी का नाम होने से भगत सिंग का सो वर्ष से पहले तीन लड़कियों से शुरू किये गए गुरुकुल के दोरां देखा गया सपना नय केवल पूरा होगा बलकि यह है उनको सच्ची श्रद्धांजली होगी यह मांग बीपेस महिला विश्वे विद्यले के कुलपती प्रोफेसर राजेंद्र अनायत ने की हर्याना विधान सबा द्वारा शिक्षा स्तर को उँचा उठाने के लिए बनाई गई शिक्षा समीती के समक्ष रखी गई यह समीती बुध्वार को विश्व विद्यले में चात्राओं को दी जाने वाले सुविधाओं का निरक्षन करने पहुँची थी ब्पेस महिला विश्व द्यले में समीती गी, चेयर परसन एवम बढखल से विधायक सीमा त्रिखा, विधायक निर्मल चोधरी, असंद से विधायक समशेर सिंग गोगी, फिरोजपुर जिरका से विधायक मामन खान, बरोदा से विधायक इंदुराज नर्वाल और गोहा से विधायक जगबीर सिंग मलिक पहुंचे उनके साथ उच्चतर सिक्षा विभाग के निदेशक आरसी खरे के अलावा पूर्व मंत्री कविता जैन भाजपा के जिलाध्यक्ष तीरत राणा वैललित बत्रा भी पहुंचे थे सबसे पहले समीती के सभी सदेश्यों ने भगत फूल सिंग की परतिमा पर पुष परपित करते हुए उन्हें शर्धांज लिदी इसके बाद कुलपती प्रोफेसर राजेंदर कुमार अनायत ने वीवी की रिपोर्ट पेश की यहां समीती सदेश्यों ने वीवी की समस्याओं के बारे में भी जाना इस पर कुलपती ने बताया कि वीवी में स्टाफ की कमी आयरवेद कॉलिज के असिस्टेंट प्रोफेसरों को कम वेतनमान मिलने समेत अन्य समस्याओं से अवगत कराएगा इसके साथ ही उन्होंने समीती से मांग की कि इन समस्याओं को दूर कराएं और वीवी को केंद्रे विश्विद्याल बनवाएं उन्होंने पूरे हरियाना के महिला कॉलिजों को महिला विश्विद्याल से जोडने की बात समीती के सामने रखी इस पर सीमा तरिखा ने उन्हें उचित आश्वाशन दिया इस दोरान कुल सचीव डॉक्टर नीला मलिक, डीन अकादमिक अफेर वडीन फेकल्टी आफ आयरुवेदा प्रोफेसर महेश धादीच, SDM आशीश वशिष्ट, ASP निकिता खटरव महिला मेडिकल कॉलिज के निदेशक डॉक्टर राजीव महंदरू मोजिद रहे विधायकों ने रखी बरोदा वे भैस्वाल कॉलिज को वीवी से जोडने की माँग ने विवी के स्कूल से П्टि आई को हटाने का भी आरोब लगाया इस पर चेयर परसन सीमा तरिखा ने विभाग के निदेशक ववीवी के परशाशनिक अधिकारियों को जल्द इन सभी समस्याओं के समाधान करने का निर्देश दिया किने इन मीडिया के लिए खानपुर करना से सहीयोगी रुपेश के साथ अरुन कुमार अरुष के अंडर लें यहीं शिर्ष्टी के और उसकी वानना को बिल्डिंग करना स्टाफ प्रोपर है फाइदा क्या आए बच्छों का मईशे कराब करें अरो सरकार के लेवल पर कुम हैं मैं हम आज कई जगे कि आपने विजिट किया है क्या कुछ देखने को मिला और क्या अज हर्याना की हेल्थ एंड एजुकेशन कमीटी की आज सोनीपत में विजिट थी हमने यहां पर बतौर कमीटी मेंबर्स के साथ हम लोगों ने गनौर का जो संस्कृती मॉडल स्कूल है मुख्य मंत्री जी ने सोनीपत को कॉलेज दिया था मैला उस कॉलेज की विजिट करी बिल्डिंग बन रही है वह वाली बिल्डिंग भी लगब 90% कंप्लीट हो चुकी है जैसकि हम लोग वांगे हमने देखा भी और वह बता रहे थे कि फैबररी के बाद मतलब मार्च में वो हैंड ओवर कर दी जाएगी साड़े पांसो बेटी हमाँ पढ़ रही है वो शिफ्ट हो जाएंगी वो भी किसी स्कूल में उनको जगा दी गई है फिर हम लोगों ने यहां पर युनिवरस्टी जो हमारी है भगस फूल सिंग जी की वहां हम लोगे जो बेटियों का गु सब्सक्राइब तो उसके यहां 2 साथ साल से तो हम नहीं कहेंगे हमें तो साथ साल ओबे गड़े चाहीं होई उसके लिए प्रियास ρाती है ऐसी बात नहीं है अभी जो दो साल करोना के निकले हैं उसमें थोड़ी हमारी स्पीड जरूर स्लो हुई है लेकिन इश्वर की दिया से थर्ड वेब पहुंचे ना और जो हम लोगों ने वैक्सीन का काम किया है माने मोधी जी के नितर में देश के साइंटिस्ट हैं जो बहुत बड़ा एक चमतकार कि है मैं तो सारे साइंटिस्ट को बहुत धन्यवाद देती जो आप पता रहे हैं न स्टाफ की कमी है उसमें बहुत सारी चीजें हमने पूरी करने का प्रयासरत हैं और हमने किया भी है दूसरी तरफ पे कुछ लोग जो हैं जो कोट मूव कर जाते हैं वो इस काम को करने में थोड़ा सा डिले प्रॉसेस हो जाता है क्योंकि जब तक कोट की तरफ से ना कोई फैसला आए तब तक हमें रुकना पड़ता है और जहां पर हम फ्रीली कर सकते हैं उसके लिए सरकार अपने नॉम्स को बदल रही है और कर रही है आगे काम जो करमचारियों की समस्या है जैसा मेरी अभी यहां के डॉक्टर साब से जो चीफ है उनसे बात हुई उन्होंने बताया कि कुछ जो इसमें होते हैं हमारे ठेक अप रथा में होते हैं तो उन्होंने ये बताया उसमें कमियां उन्होंने देखी हैं मैंने तो कोई कागज नहीं देखा उन्होंने कहीं ने फेक कागज लगाए में हैं तो हम फेक वालों को आगे नहीं करेंगे हम उसकी क्रॉस वेरिफाई करेंगे उसके बाद में हम लिस्ट पूरी करके दे दे यह तो लिस्ट अपनी बना रहे हैं जो ठेकेदार के जो बंदे निकाले गए हैं यह लिस्ट बना करके भेजेंगे हमारे पास तो उसके बाद में प्रशासनिक लोग यहां आए करने के लिए आए खिशन लोगी बताएंगे आपको हम कमी करने के लिए भेजे गए हमारे कारेकाल के दौरान पूरी ना हो पाई यह जो पिछली वाली पेंडिंग चल रही है अभी जैसे कि मैं यहां आई हूं मेरकों यहां पर अबने बताया कि इदर कॉलेज में पानी बहुत भरता है देखिए बहुत छोटी सी बात है आज मैं यह मानती हूं कि पानी को संग्रक्षित करने के लिए बीस यों पॉलिसी केंद्र की सरकार और हर्याना सरकार से भी निकला धान की खेती भी पानी संग्रक्षन का एक रोकना पानी संग्रक्षन का एक तरीका तो मैं सोईती हूँ थोड़ा सा प्रशासन को मुस्तैद होना चाहिए और ठोड़ा लोकल लेवल पर b히 मुस्तैदी इस कि आनी चाहिए वाटर हर्वेस्टिंग जगह जगह पर कर दें तो पानी की तो अपने आप सिस्टम सॉल्व हो जाता है यह भी अगर मुझे बताना पड़े तो मैं सोईती हूं कि मैंने क्या काम कर रही हूं कि मैं फिर कमेट्टी का फाइदा क्या किसले विजिट मैं आपको यही तो बताने हूं कि यह इतनी चोटी चीज अगर मुझे बतानी पर वह तस्वीर हैं अगर आप देखते ना एक महिने तक पानी नी निकला मंद्या नहीं पाए हैं मैंने तो आपकी यही बात मानी है मैंने आपके यही बात मानी है कि पानी है मैं तो इस चीज़ को एडमिट कर रही हूं मैं आपको यह कह रही हूं कि आज चार साल के बच्चे को भी पता है कि पानी संग्रक्षन की कितनी importance है तो यह local level पर अब तक हो जाना चाहिए था यहां पर water harvesting के different places पर जो उसके norms हैं उसके मताबिक बन जाने चाहिए थे अगर नहीं बने हैं तो मैं आज भी इनको बोल करके जा रही हूं यह तो college में अपने level पर ही यह काम कर लिए जाते हैं कि हमारा water harvesting का उल्टा पानी रीचार जादा होगा जल्दी होगा बढ़िया होगा यह चीज होनी चाहिए दूसरा कुछ लोगों ने मुझे roads की complaint ती जबकि मैं health और education से आती हूं पर फिर भी बात आगे पहुंचाना मेरी जिम्मेवारी भी और हम पहुंचाएंगे भी तो साथ साल से सड़के भरने का काम कर रहे हैं आप इसको दुबारा से चलाएं और आप उसमें चेक करें उनने का जी क्या हो रहा था तो मैंने का जी अभी तक तो हम पुराने घड़े भर रहे हैं तो पुराने घड़े बरने की बात थी ना तो इस मेडिकल कॉलेज में पांच-पांच आरोपीडी एक दिन में होती थी अब क्या हो गया कि वो हर रोज कम ही हो रही हैं मैं अभी आपको बताती हूं इश्वर ना करें के थर्ड वेव आएं मैं तो आपको दो साल की इनकी रिपोर्ट ले रही हूं करोना स्पेशल इश्वर ना करें के थर्ड वेव आए मेरी अपनी मदर है जिनकी एज है सेमेंटी सिक्स इर्स उनको अगर डॉक्टर के जाना होता है मैं वीडियो कॉल पर कराती हूं बात भगवान ना करें के हॉस्पिटल जाने की मेरी बात पूरी हो लेने दीजिए कोई भी व्यक्ति जो डॉक् से मेरेजंटेर्ग घर कंसल्टेर्शन वीडियो कालिंगफ लो सकती है मने तो उसमें करोणा में भी वीडियो कालिंग की सिर्फ डॉरेशन करोंड के कै써 को करौना को नम्हाले पीरियड को करोना का पीरिड हम बिलकुल भी नहीं निकाल सकते क्योंकि जो हमारी कंस्रक्षन डवलबमेंट वह बेसिकली स्लोडाउन ही लास्ट्टू यर्स में है अब वहारा जो हर्याना हर्याना में पूरे भारत के लोग आकर के बसते हैं मैं जिशन शेहर से आती हूं आप माने के करोना की फिर्स्ट वेव थी जो लोग इतने पैदल जाते वे दिखाई दे रहे थे वो कौन लोग थे वो हमारे पुर्शार्थी लोग थे जो कहीं बिल्डिंग बनाते हैं कहीं पर वो खेतों में काम करते हैं वो सब लोग अपने गाउं जा रहे थे तो ये एक बहुत बावजूद भी कुछ लीपा पोती का माहौल हमें तो नजर आया विधायक इंदूराज नर्वाल हैं जो ब्रोदा विधान सभा शेतर से हैं और महिला मेडिकल कॉलेज और खानपूर विश्वी डेले का जो दोरा किया है उसके बाद क्या चीज निकलके सामने इन से जाने को इसलिए रखवाए के खान पर पीजी आई चाहिए उनिवस्टी होई यह खुद खान पर पीजी आई की बात करें खुद बीमार है इसलिए कमेटी को ले गया आपने देखे हैं कितनी इशु आए यहां डॉक्टर नहीं है यहां ओपरेशन जो अमेरजन्श ओपरेशन तव चीज मानने को त्यार नहीं है वो तो दो साल करोना काल कोई कोस रहे हैं जबके ओपीडी तो पहले से गिरनी स्टार्ट होगी थी देखे मैं तो आपके चलनल में यह करना चाहूंगा यह कमेटी कोई बीजेपी और कॉंगरिस की नहीं है यह भी दानसे बागी कमेटी है जो जो सब्सक्राइब करें जो आगे वाले कमेटी है जो विदान सब्सक्राइब होगी में उस पर वेटके मचर्चा करेंगे आपने देखे में यह उठाई है यहां गटती जा रही है लगातार सडके नहीं है ऑस्पिटल के अंदर पानी बर जाता है तो इस पर री चार्ज सिस्टम री आर्वेस्टिंग सिस्टम सरकार को बनवा देना चीए तो असान सा काम है लेकिन मेरे को लगता है कि सरकार का किसी कारणवाशी दर ध्यानी नहीं है गडबड यहां है विदान सबा में यह मामला जो है यहां के लोकल लोग उठाएंगे तो हम भी प लेकिन यहां कमियों से ही मामला बढ़ा पड़ा यहां डाक्टरों की दिक्कत नहीं है यह डाक्टरों की वज़े से कुई दिक्कत नहीं है डाक्टर तो काम करना चाते हैं लेकिन उनके पास साधनी नहीं है स्वीदाई नहीं है तो इस वज़े से दिक्कत आ रहे हैं आपक तो जनतार उखाड के फैंक देगी गड़े बाप परी नहीं बन जेंगे। तो जो कमी आनको ठीक करना चाहिए और मैं तो हर सेशन में इन डॉक्त Benedict C medicinal गौषण के बारे में पूरा उठाता रहा हूं कुश्चन और हर बार यह करता हूं यह डाक्टर पूरे होने चाहिए इस विजिट से कुछ फायदा होगा मलिक साथ विजिट से फायदा होगा यह विजिट यहां जो जुरूरत की चीजे हैं वो उनको कहें जैसे अब एक चेर है सी आर्म ओपरेशन थेटर में मेर्जिंसी का वो चार साल से नहीं है अब इनके नोटिस में लाए हैं वो चार साल से खराब परेशन को ठीक करें तो यह उनका काम है झाल मानन का मिली को जुरूरत कीजे ले करें से कीक बप्रसके परेशन वब परेशन को कि वी उुरूर थाय नहीं उनके वी ये नहीं है आईचियस में जॉब गरंटी बैच फिर से आ रहा है जिसमें सेलेक्शन 100% गरंटीड होगा वही 3-4 गंटे की डेली क्लास, 3-4 गंटे का होमवर्ग आईचियस होमवर्ग आप और डेली टेस्ट जिस दिन आईचियस के टीम में स्टुडेंट्स का सेलेक्शन करवाने का दम नहीं होगा न उस दिन सेंटर बंद कर देंगे सेलेक्शन्स आईचियस में पहले भी दिये हैं और हम आगे भी देंगे मेहनत तुम्हारी रास्ता आईचियस का कर देंगे